जय श्री राधे मित्रों, हर हर महादेव, जय मां चंद्रवदनी। मित्रों, chanderbadni bhakti ras चैनल में आप सभी का स्वागत है। मां भगवती आदिशक्ति का आशीर्वाद आप सभी के जीवन में बना रहे। पुनः हम तीस जनवरी तीस दिसंबर 2022 का dainik rashifal और दैनिक पंचांग संबंधित जानकारी के साथ में आप सभी के समक्ष जुड़े हैं। तो आप सभी से ये विनती है कि वीडियो को आप आखिरी तक अवश्य देखें और वीडियो को आप अन्य लोगों तक शेयर करें। तो आज सर्वप्रथम बात करेंगे आज के दैनिक पंचांग की, कि आज का पंचांग क्या कहता है। तो आज का पंचांग जो है शुक्रवार 30 दिसंबर 2022, पूस मास शुक्ल पक्ष अष्टमी तिथि है और आज का जो नक्षत्र है वह उत्तर उत्तर भाद्रपदा नक्षत्र रहेगा। आज की तिथि जो है अष्टमी तिथि और अष्टमी तिथि जो है छह बज के छत्तीस मिनट तक रहेगी। नक्षत्र उत्तर भाद्रपदा जो ग्यारह बज के चौबीस मिनट तक रहेगा। करण जो है बव करण रहेगा और जो कि है छह बज के छत्तीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद बालव करण आ जाएगा जो कल एक यानी कि इकतीस दिसंबर को छह बज के तीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद जो है पक्ष है आज का शुक्ल पक्ष, योग वरियान योग है जो नौ बज के चवालीस मिनट तक रहेगा। दिन शुक्रवार है। सूर्योदय है जो है वह सात बज के तेरह मिनट पे होगा और सूर्यास्त जो है वह पांच बज के तैतीस मिनट पे होगा। चंद्रमा जो है मीन राशि में होंगे और चंद्रोदय जो है बारह बज के अट्ठाईस मिनट पे, चंद्रास्त जो है वह एक बज के छह मिनट पर होगा। ऋतु जो है शिशिर ऋतु है और विक्रम संवत जो है बीस सौ उनासी है, शक संवत उन्नीस सौ चवालीस उन्नीस सौ चवालीस है। पौष मास चल रहा है और आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वह बारह बज के दो मिनट से लेकर के और बारह बज के चवालीस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त में आप कोई भी शुभ कार्य, जिस कार्य को आपको बहुत लंबे सक जिस कार्य से फायदा उठाना है, मुनाफा उठाना है, उस कार्य को आप अभिजीत अभिजीत मुहूर्त में शुरू कर सकते हैं। और आज का जो राहु काल होगा वह ग्यारह बज के पांच मिनट से लेकर के बारह बज के तेईस मिनट तक रहेगा। तो जो राहु काल है, राहु काल में कोई भी शुभ कार्य आपको नहीं करना है। उसके बाद हम आज के dainik rashifal की बात करेंगे। तो dainik rashifal में जाने से पहले आप सभी से ये विनती है कि आप हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और जितने भी लोग हमारे साथ आज पहली बार हमारे chanderbadni bhakti ras चैनल के माध्यम से जुड़ रहे हैं, हमारे वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आने वाले प्रतिदिन की dainik rashifal संबंधित, दैनिक पंचांग संबंधित जानकारी आपको प्राप्त हो सके। अब हम बात करेंगे मेष राशि की। मेष राशि के जितने भी जातक हैं, मेष राशि के जातकों के लिए आज का कल्याणकारी उपाय जो है उन्हें जाप करना है ओम ब्रीम बृहस्पतये नमः। आज इस मंत्र का जाप करें।
तो जरूर ही दिन शुभ होगा। आज का भविष्य जो है व्यापार व्यवसाय के लिए ठीक चलेगा। जो है व्यापार व्यवसाय आपका बहुत अच्छा चलेगा। आय में निश्चितता रहेगी। व्यर्थ भागदौड़ आप आपको बहुत करनी पड़ सकती है। समय का अपव्यय जरूर होगा। दूर से कहीं दूर से आपको दुखद समाचार प्राप्त हो सकता है, परंतु आज प्रसन्नता जरूर रहेगी। बड़े सौदे जो हैं वह बड़ा लाभ भी दे सकते हैं, इसलिए कुबुद्धि भी आज हावी रहेगी। स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना है और विवाद से आज आपको दूर रहना है। कुसंगति से भी आज आपको बचना है। बात करेंगे वृषभ राशि के जातकों की। वृषभ राशि के जातकों के लिए भी आज का कल्याणकारी उपाय जो है वह भी ओम ब्रीम ब्रीम बृहस्पतये नमः इस मंत्र का जाप करें। इस मंत्र का जाप करके दिन की शुरुआत करें तो दिन शुभ रहेगा। तो वृषभ राशि के जो जातक हैं आज का भविष्य जो है विद्यार्थी वर्ग जो है सफलता प्राप्त करेगा। स्वादिष्ट भोजन का आनंद आज प्राप्त होगा और म्यूचुअल फंड में कुछ सोच समझ करके म्यूचुअल फंड के बारे में कुछ सोच रहे हैं तो सोच समझ कर आज आपको हाथ डालना है। जल्दबाजी जो है वह बिल्कुल भी नहीं करनी है। समय आपके अनुकूल है। यात्रा मनोरंजक रहेगी। किसी मांगलिक कार्य में भी आज भाग लेने का अवसर आपको प्राप्त होगा। व्यापार व्यवसाय में भी मनोबल मनो अनुकूल जो है वह लाभ आज आपको दिख रहा है। बात करेंगे मिथुन राशि की, तो मिथुन राशि के जितने भी जातक हैं उनके लिए आज का कल्याणकारी उपाय क्या है? ओम चम चंद्रमसे नमः इस मंत्र का आपको दिन की शुरुआत करके इसका जाप करना है तो दिन आपका शुभ होगा। और आज का भविष्य जो है भूमि व भवन संबंधित बाधा दूर आज आपकी होने वाली है। आय में भी वृद्धि आज होगी। परीक्षा व साक्षात्कार आदि में भी आज सफलता की प्राप्ति आपको होगी। निवेश जो है वह आपका शुभ रहेगा। भाग्य का आज साथ रहने वाला है। नौकरी में अनुकूलता आज रहने वाली वाली है। विवाद से क्लेश होगा। कहीं विवाद में है कुछ फंसेंगे तो क्लेश जरूर होगा, इसलिए उससे दूर रहें। काम में मन आज आपका नहीं लगे, नहीं लगने वाला है। लेन देन में जल्दबाजी बिल्कुल भी आपको नहीं करनी है। किसी व्यक्ति विशेष से आज अनबन भी हो सकती है। अब बात करेंगे कर्क राशि की। कर्क राशि के जातकों का आज का जो कल्याणकारी उपाय है उसे बताते हैं आपको। बुम बुद्धाय नमः इस मंत्र का जाप करके दिन की शुरुआत करनी है, जिससे आपका दिन मंगलमय होगा। आज का आपका भविष्य जो है व्यापार व्यवसाय आपका बिल्कुल ठीक चलेगा। शत्रु भी आज आपके शांत रहेंगे। ऐश्वर्य पर आज खर्चा होता दिख रहा है और परिवार के किसी सदस्य के स्वास्थ्य की चिंता भी आज आपको सताएगी। कोई ऐसा कार्य न करें जिससे कि कुछ नीचा देखना पड़े। कीमती वस्तुएं जो है वह बिल्कुल आप संभाल करके आपको रखनी है। शारीरिक कष्ट आज कुछ दिख रहा है तो शारीरिक कष्ट आज हो सकता है। बात करेंगे सिंह राशि के जातकों की, तो सिंह राशि के जातकों का आज का कल्याणकारी उपाय क्या है कि ओम सम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करके दिन की शुरुआत करें तो आपका दिन शुभ होगा। आज का भविष्य जो है दूर से कहीं शुभ समाचार प्राप्त होते दिख रहे हैं। आत्मविश्वास में आज वृद्धि होगी और शत्रु भी आज आपके शांत रहेंगे। वाणी पर आपको नियंत्रण रखना है और आज व्यय होता, खर्चा होता दिख रहा है। जोखिम उठाने का आज साहस आप कर पाएंगे। आय जो है आपकी बनी रहेगी, खर्चा आपका आता रहेगा। घर में प्रतिष्ठित अतिथियों का आगमन भी हो सकता है। दुष्ट जनों से आज आप बिल्कुल दूर रहे और चिंता तथा कुछ तनाव भी आज दिख सकता है। बात करेंगे कन्या राशि के जातकों की। कन्या राशि के जितने भी जातक हैं उनका आज का कल्याणकारी उपाय है ओम अंग अंगारकाय नमः। इस मंत्र का जाप करके दिन की शुरुआत करनी है तो दिन शुभ होगा। अब कन्या राशि के जातकों का भविष्य जो है, रोजगार प्राप्ति सहज ही आज होगी। व्यावसायिक यात्रा में भी आज आपको लाभ होता दिख रहा है। किसी बड़ी समस्या का हल आज आपको प्राप्त होगा। प्रसन्नता आज आपके मन में रहेगी और अप्रत्याशित लाभ भी आपको होता दिख रहा है। दूसरों के काम में बिल्कुल भी आपको हस्तक्षेप नहीं करना है। भाग्योन्नति के प्रयास आज आपके सफल होते दिख रहे हैं। निवेश इत्यादि शुभ रहेंगे, जहां भी निवेश करते हैं शुभ दिख रहे हैं। कारोबार में वृद्धि के आज के आपके योग दिख रहे हैं। बात करेंगे तुला राशि के जातकों की। तुला राशि के जातकों का आज का कल्याणकारी उपाय क्या है? आपको ओम सोम सोमाय नमः इस मंत्र का जाप करके दिन की शुरुआत करनी है। आपका दिन निश्चित ही शुभ होगा। आज का आपका भविष्य जो है, आर्थिक उन्नति के प्रयास, जो भी प्रयास करेंगे वह सफल दिख रहे हैं। मित्रों का सहयोग आप कर पाएंगे। पराक्रम व प्रतिष्ठा में वृद्धि होती दिख रही है। धनार्जन भी आप आज होगा, धन का अर्जन भी आप करेंगे। अप्रत्याशित खर्चे जो हैं वह सामने आज आएंगे। कर्ज लेना पड़ सकता है। पुराना रोग जो है वह आज फिर उभर के आ सकता है। चिंता तथा तनाव जो है वह आज बना रहेगा। अपेक्षित कार्यों में विलंब होगा। वाणी पर आज आपको नियंत्रण रखना है और किसी भी अपरिचित व्यक्ति पर अंधविश्वास आपको बिल्कुल नहीं करना है। बात करेंगे वृश्चिक राशि के जातकों की, तो वृश्चिक राशि के जातकों का आज का कल्याणकारी उपाय जो है वह है ओम ब्रीम बृहस्पतये नमः। इस मंत्र का जाप करके दिन की आज आपको शुरुआत करनी है। तो आज का भविष्य जो है वह आज आपको शुभ समाचार कुछ मिलता दिख रहा है। व्यावसायिक यात्रा लाभदायक आज रहने वाली है। मित्रों का सहयोग भी आज आप कर पाएंगे। मान सम्मान आज आपको मिलेगा और आय की वृद्धि भी होती दिख रही है। शारीरिक कष्ट भी आज कुछ संभव है। अज्ञात से आज भय भी रहेगा। लेन देन में आज आपको सावधानी रखनी है। प्रेम प्रसंग में अनुकूलता आज रहेगी। चिंताएं भी रहेंगी।
बकाया वसूली के प्रयास आज जो है वह आपके सफल होते दिख रहे हैं। अब बात करेंगे धनुराशि के जातकों की, तो धनुराशि के जातकों का आज का कल्याणकारी उपाय है, उन्हें आज सुबह जो है सम शनिश्चराय नमः, ओम सम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए दिन की शुरुआत करनी है, तो निश्चित ही दिन शुभ रहेगा। आज का आपका भविष्य जो है, नई योजनाएं बनेंगे, आराम का समय मिलेगा और आशंका कुशंका भी रहेगी। कीमती वस्तुएं जो हैं वह संभाल कर आज आपको रखनी है। कार्य प्रणाली में भी आज सुधार होता दिख रहा है। कारोबारी जो हैं वह नए अनुबंध जो हैं कारोबार में नए अनुबंध आज हो सकते हैं, उसका आप प्रयास करें। घर बाहर जो है आपकी पूछ परख होती रहेगी। रोजगार में आज वृद्धि के योग दिख रहे हैं। आय में भी आज वृद्धि होती दिख रही है। आज प्रमाद आपको बिल्कुल नहीं करना है। सामाजिक कार्य करने में आज आपको प्रेरणा मिलेगी। आप बात करेंगे मकर राशि के जातकों की। मकर राशि के जातकों का आज का कल्याणकारी उपाय, उन्हें ओम बुम बुद्धाय नमः इस मंत्र का जाप करके दिन की शुरुआत करनी है, तो निश्चित ही दिन शुभ होगा। आज का आपका भविष्य जो है, किसी वरिष्ठ व्यक्ति का मार्गदर्शन प्राप्त होगा। कारोबारी जो हैं लाभ में वृद्धि होगी, धनार्जन भी होगा। नौकरी में आज कुछ शांति रहेगी। कष्ट भय व चिंता का वातावरण बन सकता है। विवेक से आज आपको कार्य लेना है। समस्याएं आज आपकी दूर होंगी अगर विवेक से आप कार्य करें। कानूनी अड़चने जो हैं वह आज दूर होती दिख रही हैं। स्थिति जो है आपके मन के अनुकूल बनी रहेंगी और सहकर्मियों के साथ भी आज आपको सहकर्मियों का साथ मिलेगा। बात करेंगे कुंभ राशि के जातकों की, तो कुंभ राशि के जातकों का आज का कल्याणकारी उपाय जो है, उन्हें उन्हें ओम चम चंद्रमसे नमः इस मंत्र का जाप करते हुए दिन की शुरुआत करनी है। निश्चित ही आपका दिन शुभ होगा। आज का भविष्य जो है, किसी अपने का व्यवहार प्रतिकूल आपके रहेगा। कीमती वस्तुएं बिल्कुल आपको संभाल कर रखनी है। शारीरिक शिथिलता आज रहेगी। काम में मन नहीं लगेगा। नौकरी में अपेक्षा अनुरूप जो है कार्य न होने से अधिकारी की नाराजगी भी आज आपको झेलनी पड़ सकती है। वाहन व मशीनरी जो मशीनरी हैं, मशीन इत्यादि हैं, उनके प्रयोग में आज आपको सावधानी रखनी है। और पार्टनरों के साथ जो आपके पार्टनर हैं कार्य में, उनसे कुछ मतभेद हो सकता है, जिससे आपको आज संभल के रहना है। अब बात करेंगे अंतिम राशि मीन राशि की। मीन राशि के जितने भी जातक हैं उनका आज का कल्याणकारी उपाय क्या है, ओम अंग अंगारकाय नमः इस मंत्र का जाप करके दिन की शुरुआत करें, निश्चित ही आपका दिन शुभ होगा। आज का भविष्य क्या है, धार्मिक कार्यक्रम का आयोजन आज आप कर सकते हैं, आपका करा सकते हैं। पूजा पाठ में आज आपका मन लगेगा। यात्रा जो है वह आपके मन के अनुकूल आपको लाभ देंगे। राज भय रहेगा। जल्दबाजी व विवाद से बचने से जल्दबाजी व विवाद करने से आज आपको बचना है। किसी भी कार्य में जल्दबाजी न करें और किसी से विवाद में किसी से विवाद भी न करें, इससे आप बचें। थकान आज महसूस होगी। कोर्ट व कचहरी के काम आज अनुकूल रहेंगे, लाभ के अवसर हाथ आएंगे, प्रसन्नता भी रहेगी। किसी के व्यवहार में व्यवहार से किसी व्यक्ति के व्यवहार से आपके स्वाभिमान को ठेस पहुंच ठेस पहुंच सकती है, इसलिए आज आपको थोड़ा सा संभल के भी रहना है। तो मेष राशि से लेके मीन राशि के जातकों का dainik rashifal हमने chanderbadni bhakti ras चैनल के माध्यम से आप सभी को बताया। और प्रतिदिन के dainik rashifal जानने के लिए आप हमारे चंद्रबदनी भक्ति।